हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए हम आज enqueue फंक्शन बनाएंगे जिसमें हम इस अरे में एलिमेंट को क्या करेंगे, enqueue करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले मैं एक फंक्शन बना लेता हूँ। अच्छा, मैं जब enqueue कर रहा हूँ, क्योंकि ये अरे है तो ये कुछ रिटर्न करेगा नहीं, तो void enqueue E N Q U E U, और कहाँ पर हमें enqueue करना है वो हमें क्या करना पड़ेगा, क्यू पास करना पड़ेगा, Q U E U E star Q. तो सबसे पहले जब हम एलिमेंट को enqueue करने जा रहे हैं, इंसर्ट करने जा रहे हैं, तो हमें चेक करना पड़ेगा कहीं हमारा अरे फुल तो नहीं है, कहीं हमारा क्यू फुल तो नहीं है। तो उसके लिए हमने फंक्शन बनाया था is queue full. अब अगर हमारा क्यू फुल होगा तो ये वन रिटर्न करके देगा, और अगर वन रिटर्न होके आ रहा है तो हम इंसर्ट नहीं कर सकते, enqueue नहीं कर सकते। तो line change, enqueue is not possible. उससे पहले मैं लिखूंगा कि overflow, overflow condition, overflow condition enqueue is not possible. Okay, otherwise मैं इल्स में आऊंगा। इल्स में आने का मतलब है दोस्तों कि हमारा क्यू इम्प-, इम्पटी है, उसमें हम एलिमेंट को इंसर्ट कर सकते हैं। अब जब एलिमेंट को इंसर्ट करने की बात होती है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, रेयर को इंक्रीमेंट। अच्छा, अभी यहाँ पर देखिए कुछ एलिमेंट हैं, तो फ्रंट की वैल्यू इस सिचुएशन के अकॉर्डिंग जीरो होगी और रेयर की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, टू होगी। तो हमें अगर इस समय इंसर्ट करना है तो मैं रेयर को इंक्रीमेंट करके टू से थ्री करूंगा। ओके, रेयर की वैल्यू अभी यहाँ पर क्या है, थ्री है। ओके, अच्छा मैं हटा दे रहा हूँ। अभी इस समय रेयर की वैल्यू थ्री है, तो रेयर की वैल्यू मैं थ्री से इंक्रीमेंट करके फोर करूँगा और यहाँ पर मैं लेट से एलिमेंट रख दे रहा हूँ एट। ओके, मान लीजिए हम, तो ये एक सिचुएशन है, ये नॉर्मल वाली सिचुएशन है, आइडल सिचुएशन है कि जब आपका रेयर जिस ब्लॉक, रेयर में जिस ब्लॉक का इंडेक्स है उसके आगे अगर जगह है तो सिंपली आपको क्या करना है, रेयर को इंक्रीमेंट करके एलिमेंट को enqueue कर देना है। लेकिन हो सकता है कि आपके पास ऐसी चॉइस हो कि इस फ्रंट में वन हो, ऐसा हो, इस टाइम पर देख फ्रंट में वन हो और जो आपका रेयर है उसमें फोर हो। फ्रंट में वन है, रेयर में फोर है, तो रेयर यहाँ पर है और फ्रंट यहाँ पर है, एक अभी भी ये वाला स्पेस हमारे अरे में है, तब तो मैं रेयर को फोर से इंक्रीमेंट करके फाइव तो नहीं कर सकता ना। अब मुझे रेयर की वैल्यू को जीरो करके यहाँ पर इंसर्ट करना है, यहाँ पर enqueue करना है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा। अब फिर से वही सिचुएशन यहाँ पर आ गई है, है ना। तो उसके लिए देखिए मुझे क्या करना पड़ेगा, तो उसके लिए ना मुझे एक वैलिड परफेक्ट क्या चाहिए, कंडीशन चाहिए। तो यू ये है वो कंडीशन। देखिए मैं क्या कर रहा हूँ इसमें, इसमें हम लोग कर क्या रहे हैं, हम लोग रेयर को इंक्रीमेंट तो देखिए करना है, अगर रेयर के आगे स्पेस है, अदरवाइज हमें रेयर को जीरो कर देना है। तो देखिए यहाँ पर हम लोग किस तरह से इंक्रीमेंट कर रहे हैं, आ, इसको मैं हटा दे रहा हूँ। अभी रेयर की वैल्यू क्या है, फोर है, ठीक है, और हमें यहाँ पर इंसर्ट करना है, फ्रंट की वैल्यू है वन। तो हमने क्या किया, जो क्यू का रेयर है यानी कि जो इस टाइम पर फोर है उस पर वन ऐड करो तो फाइव हो गया। अब फाइव को क्यू की कैपेसिटी, क्यू की कैपेसिटी फाइव है, तो फाइव को फाइव से मॉडुलर करो तो जीरो आ गया। उसको हम कहाँ रख रहे हैं, रेयर में रख रहे हैं, तो जीरो आ जाएगा रेयर में। तो अगर हम ये वाली कंडीशन को चेक कर रहे हैं तो फोर के बाद फाइव नहीं होके जीरो आ जाएगा। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इंसर्ट कर देंगे। अब हम आइडल कंडीशन की बात कर ले रहे हैं। आइडल कंडीशन की बात करने से मतलब है कि अगर फ्रंट में जीरो है और रेयर में इस समय थ्री है, रेयर में इस समय थ्री है, तो उसी कंडीशन को फिर से करो। वो कंडीशन क्या थी कि जो रेयर है उसमें एक इंक्रीमेंट करो। तो हमने थ्री में एक इंक्रीमेंट कर दिया तो आ गया फोर। फोर को आपको क्या करना है, मॉडुलर करना है, आपको मॉडुलर करना है। किससे मॉडुलर करना है, कैपेसिटी से। कैपेसिटी क्या है, फाइव है, तो फोर मॉडुलर फाइव हो गया फोर। उसको कहाँ पे स्टोर करना है, आपको रेयर में स्टोर करना है, उसको आपको रेयर में स्टोर करना है। तो रेयर में क्या चला जाएगा, फोर चला जाएगा। और अगर रेयर में फोर चला गया, वही तो हम चाहते थे, क्योंकि मुझे इस बार यहाँ इंसर्ट करना है। तो जो दोस्तों ये वाली कंडीशन हमने लिखी थी, रेयर में एक इंक्रीमेंट करो, उसको उसके कैपेसिटी से मॉडुलर करो और जो आंसर आए उसको रेयर में रख दो, तो ऑटोमेटिक रेयर सेट हो जाएगा, है ना, सेट हो जाएगा। तो बस वही कंडीशन हम लोग यहाँ पर करेंगे। उससे पहले मुझे इंसर्ट करने के लिए एक वैल्यू चाहिए, तो मैं यूजर से इनपुट ले लेता हूँ फटाफट। हम यहाँ पर टाइम नहीं वेस्ट करेंगे। इंटर द एलिमेंट, ओके, मैं लगाऊंगा scanf percent D address of val. अब आ गया, तो मुझे क्या करना है, रेयर में रखना है, क्यू के रेयर में, है ना। ओहो, यहाँ पर कैपिटल क्यू कर देता हूँ। क्यू के हमें रेयर में रखना है। क्या रखना है, पहले जो क्यू का रेयर है, क्यू का रेयर है उस पर प्लस वन करो और उसको मॉडुलर कर दो। किससे मॉडुलर कर दो, जो क्यू का कैपेसिटी है, जो क्यू का सॉरी जो क्यू का कैपेसिटी है, है ना, तो क्यू के रेयर में प्लस वन करो, उसको क्यू के कैपेसिटी माइनस मॉडुलर कर दो, जो आए उसको क्यू के रेयर में रख दो। अब जो रेयर रेयर में जिस भी ब्लॉक का इंडेक्स है उस पे वैल्यू को रख दो। तो वैल्यू को रखना है तो सबसे पहले मुझे ए आर आर को एक्सेस करना है, है ना, समझ में आ रहा है। अब मुझे यहाँ पर वैल्यू को रखना है तो रेयर में क्या चला गया होगा, फोर, तो फोर चला गया होगा तो मुझे इसमें रखना है, तो पहले मुझे ए आर आर को एक्सेस करना पड़ेगा। तो मैं लिखूंगा जो क्यू का ए आर आर है, ये अरे है, इसके उस इंडेक्स पर, किस इंडेक्स पर, वो इंडेक्स जो रेयर में है, तो क्यू का जो रेयर है उस पे रखो, क्या रखो, ये वैल्यू को रखो, है ना, समझ में आ रहा है, है ना। और जैसे ये काम कर दो तो एक मैसेज आप दे दो, क्या मैसेज दे दो, E N Q U E U E D, enqueued. अच्छा ये थर्ड फॉर्म, enqueue का थर्ड फॉर्म क्या होता है हमें नहीं पता, हमने लिख दिया, ठीक है, तो हमारा काम हो जाएगा। लेकिन अभी यहाँ पर एक छोटा सा मिस्टेक है, छोटा सा मिस्टेक इसलिए है, आ, मैं क्या करना चाहता हूँ ना कि पहली बार अगर हमने enqueue किया है, देखिए सबसे पहली बार, तो जो फ्रंट और रियर होगा, क्या होगा, जो फ्रंट और रियर होगा वो माइनस वन माइनस वन होगा। तो भी अगर इसको चेक करो आप, क्या माइनस वन माइनस वन के लिए काम कर रहा है, क्यू का रेयर माइनस वन है, उसमें प्लस वन करो जीरो हो गया, जीरो को फाइव से मॉडुलर करो जीरो हो गया, तो क्यू का रेयर में क्या चला गया, जीरो, तो रेयर में क्या चला गया, जीरो चला गया। लेकिन अगर पहली बार इंसर्ट हो रहा है तो फ्रंट में भी तो मुझे जीरो करना पड़ेगा। तो मैं चेक कर लूंगा, क्या चेक करूंगा, मैं चेक करूंगा, क्या चेक करूंगा, मैं चेक करूंगा कि जो क्यू है उसका जो फ्रंट है, उसका जो फ्रंट है अगर वो equal to equal to minus one है ड्यूरिंग इनक्यूड टाइम, तो उसकी वैल्यू को मुझे एक से इंक्रीमेंट करना है। तो क्यू का जो फ्रंट है उसमें प्लस प्लस कर दो। ये कब चलेगा, सिर्फ और सिर्फ पहली बार चलेगा, है ना। तो ये इस तरह से हम enqueue फंक्शन की कोडिंग करेंगे। और हमने अगर कर ही लिया है तो इसको पहले चॉइस में हम अपने मेन फंक्शन में कर देंगे ऐड, और इसमें क्यू कर देंगे पास, और लगा देंगे गेट सी एच, और मैं लगा दूंगा ब्रेक। समझ में आया? हैं? खैर समझ में आ ही गया होगा यार, इसमें क्या था।
तो आई होप आपको ये दोस्तों समझ में आ गया होगा। हम, मैं अपनी देखिए पूरी कोशिश कर रहा हूँ। देखिए क्यू के केस में क्या है ना, आपको सोचना पड़ेगा कि हम कंडीशन क्या लगाएं, और सोचना क्या है यार, आप गूगल सर्च मारो ना। देखिए जब आप इंडस्ट्री में जाएंगे, मैं आपको गारंटी दे दूं कितनी बार, तो जब आप इंडस्ट्री में जाएंगे, मैं ये बोल रहा था, तो आपको इतनी सारी चीज़ें याद नहीं रह सकती। आपने अभी क्यू को इम्प्लीमेंट किया, मान लो इन फ्यूचर अगर आपको इम्प्लीमेंट क्यू फिर से करने की ज़रूरत होती है अरे का यूज़ करके, तो आप यार ये सारी कंडीशन के लिए ना सर्च कर सकते हो, आपको ये सारी कंडीशन मिल जाएंगी। तो इन कंडीशन को याद करने के पीछे आप मत भागना, है ना। इनफैक्ट जब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ यार, मैंने भी अपना अभी अभी ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है बीटेक 2020 में, अभी हमने कंपनी ज्वाइन कर लिया है। तो जब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ उस टाइम पर भी मैंने सर्च किया था कि भाई कंडीशन क्या होती है यार। उसके बाद जो भी कंडीशन हमें मिल रही है, एक दो बार हम उसमें अपना टेस्ट केस अप्लाई कर रहे हैं भाई कि हर कंडीशन के लिए फिट है कि नहीं है, है ना। तो अच्छा, यहाँ पर हमें लगाना पड़ेगा एक सेमी कॉलन, भूल गया था मैं। तो आई होप आपको ये enqueue फंक्शन समझ में आया होगा। अगले लेक्चर में हम डी क्यू फंक्शन की कोडिंग करेंगे और फिर उसके बाद हम लोग कोड को एग्जीक्यूट करेंगे। So thank you so much, bye bye.